असलाम लेकूल फ्रेंज आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जारी हूं बहुत ही खास बहुत ही लाजवाब रेसिपी जो की हैं अफगानी चिकन ग्रेवी की रेसिपी यह बहुत जादा मज़े की बनती है यह कि यह माने जब मैंने पहली दफा इसको बनाया यह तो मेरा ट्रकेश बन गया वैसी तो यह मटन से जादा बनाया जाता है लेकिन चिकन से भी बना सकते हैं तो आपको मैं आज सिखाओंगी चिकन अफगानी कैसे बनाते हैं यह बहुत ही कम यह मसालों से बनाया जाता है तो चले स्टाइप करते हैं आज इसको बनाना प्रेंड्स सबसे पहले हम दही को फेंटेंगे मिक्सी में आप हाथों से भी फेंट सकते हैं ताकि जो लंप यह खतम हो जाएं मैंने लिया है एक किलो दही यानि आफ किलो जामुद्वर और उसके बाद मैंने यहां पे कुछ शब्सी ली है जैसे कि मैंने लिया है दनिया दा और कुछ हरी मिर्चे मर्थसमांगन और इनको भी हम फाइनली पेस्ट बनाएंगे अगर पेस्ट रड़ी है अब हम किसी बर्तर में निकालेंगे इस पेस्ट को और उपर से डालेंगे यह जहीं जो हमने पेंटी है पूरी दही इसमें डालेंगे और अब मैं यहां पेस्ट में डालूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चमच काली मिर्च पाउडर, मर्स पाउडर यह हैं गरमसाला पाउडर एक चमच इसमें जाएगा थोड़ा सा वैनिगर यानि सिर्का यह उप्षिनल है अगर आप नहीं चाहोगे तो इसको सिक्व कर सकते हों और इसके बाद हम यह सारा मिक्स्चर मिलाएंगे अच्छे से अब आदे से एक गंटे के लिए मैरीनेट करने के लिए रखेंगे यह हमारा चिकन जिसको मैंने ओल्री वाश किया हुआ है और अब हम इसमें डालेंगे इसको और डब के रखेंगे एक गंटे के लिए आप आओ फ्रेंट्स चिकन को मैरिनेट के बाद इसको हम फ्राइग करेंगे इसके लिए मैंने यहां पे लिया है एक पैन में ओईल और रहे है हमारा चिकन इसको हम निकालेंगे और एक के पीस इस पैân में डालेंगे और फ्राइगकरिण अच्छे से जूहीं यह एक साइड से फ्राई हो जाए इनको हम टर्न करेंगे एक एक करके और दूसरे साइड से भी इनको फ्राई करेंगे इदे की फ्रेंड्स से फ्राई हो चुके हैं अच्छे से अब हम इनको निकालेंगे और इसी तेल में थोड़ा सा तेल हमने निकाला है और इस तेल में हम कुछ मसाले आड़ करेंगे जीरा, जूर, बड़ी इलाइची, बड़ल, दालचीनी, लॉंग, रॉंग, छोटी इलाइची, निचल और इनको हम हल्का सा फ्राई करेंगे और उसके बाद जो हमने मैरिनेशन का जो मिक्शर था ये इसमें एड़ करेंगे और इसको हम कुप करेंगे इसमें स्पैचूला हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक कि इसमें बॉइल ना आ जाए वरना दही फटने का खत्रा होता है और जो ही इसमें एक बॉइल आ जाए अब हम इसको दस मिल तक ऐसी कुप करेंगे मेडियूम टुलो फियोंगे पाकि ये जो करी है ये थिक बने क्यूंकि यूज्वली इसकी जो करी है ये थिक खाई जाती है और दस मनक के बाद हम ये चिकन पीसिस इसमें एड़ करेंगे ऐसे हम और दुदन टुदने के बाद इसमें इसमें डालोंगी नमक एक वर पूरे चिकन के साथ इसको मिलाओंगी और नमक दालने के बाद इसमें हम उसको हम 20 में के लिए पकाएंगे प्रेंड्स तीस मेंट के बाद ये देखे अफगानी चिकन रडी हो चुका है अब हम इसको डिश्वर्ड करेंगे फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा मज़े का बनता है बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है आप भी अपने गर पे ज़रूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको मेरा आज का वीजिओ पसंद आया तो प्लीज मेरे वीजिओ के निचे लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए औ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी थैंक यू सो मुच फॉर वाचिंग अलाहाफेज